तेशभर में स्कूल, कॉलेज और विश्वविद्याले कुरोना महमारी के चलते बंध हैं लेकिन इसकी गाज एड-hawk सिक्षकों पर गिरना शुरू हो गई है। एड-hawk सिक्षकों का दावा है कि 20 मार्च को श्रम मंत्राले और 15 अपरायल को AICTE ने साफ तोर पर कहा था कि कोई भी संस्थान ना तनख्वार रोकेंगे और ना ही कर्मचारियों को नौकरी से निकालेंगे। लेकिन इसके बावजूद आर जीपी वीके 106 एड-hawk एसेस्ट जाबवा में हैं जिसमें लगभग 140 संभीज अपराद्या पर काम करते हैं। 12 माई को एक आदेश निकालकर लगभग UITRGBD भूपाल के 80 संभीज अपराद्या परोको असिस्टन प्रफेसर्स को बाहर करते हैं। एबं कल शाम को एक आदेश निकालकर लगभग इसके चलते हम एक मुवीब चला रहे हैं जिसमें हम अपने वाफसी की मांग कर रहे हैं। यह वाम जो हमारे साथ ही बचे हैं। उनको बाहर निकाला जाया है। इसकी बात करते हैं। आरजी पीवी में ऑनलाइन क्लासेश चल रही हैं। निकाले गए सिक्षकों ने कहा कि इसका असर छात्रों के भविश्य पर भी बढ़ना तैय है। यह चात्रों के भविश्य से भी खिलवार है। जी ने सबको यह आदेश दिया था कि कोई भी सरकारी करमचारी और प्राइवेट करमचारी को नौकरी से ना निकाला जाए। लेकिन उनके इस आदेश की दच्चियों को अड़ाते हुए हमारे RGPV प्रसाशन ने करीब 80-85 संबिदा करमियों को 15 मई 2020 को नौकरी से निकाल दिया है। अब हम Twitter और Facebook पे एक campaign चला के आप लोगों से सयोग चाते हैं कि आप हमारी सायता करें और RGPV प्रसाशन को हम ये विनम्र अन्रोद करना चाते हैं कि वो हमें नौकरी पे फिर से रखें। मध्यप्रदेश में RGPV में तकरीबन 140 एड हॉक सिक्षक हैं जिन में से 106 की नौकरी जा चुकी हैं। माना जा रहा है कि बाकी सिक्षक भी जल्द ही नौकरी से बाहर कर दिये जाएंगे। अंकुश चॉबिक रिपोर्ट, को नियूस